हाय दोस्तों, मैं Yuvraj Katare और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Shriram Garage. दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन दबा दे ताकि हम जैसे ही वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आपको मिले। ये देखिए, JCB 3DX machine है, 2019 मॉडल है। आज हम इसका बैक हो कंट्रोल वाल का सील किट डालने वाले हैं क्योंकि ये ये देखिए यहाँ से ये ऑयल लीकेज है। तो ये देखिए हम इसको अभी खोलना शुरू करते हैं। ये ऊपर का पहले ये कवर खोल लेना है। ये देखिए इसको चार एलन की बोल्ट आते हैं, ये चारों बोल्ट खोल के हम इसको निकाल सकते हैं। ये देखिए इसको फिर निकाल लेना है। ये देखिए ये स्पोल में से ऑयल लीकेज हो चुका है। उसके बाद ये पिन, रॉड के जो पिन है ये पिन निकाल लेना है। ये देखिए ये ये पिन इस तरह से निकल जाती है। ये देखिए इसको पीछे दबाना है और इसको ऐसे निकाल सकते हैं। ये देखिए ये ऊपर से लॉक किया हुआ रहता है, इसको ऐसा यहाँ से हम हाथों से दबा के ये देखिए पीछे चला जाता है। उसके बाद में ये देखिए इस तरह से ये निकल जाता है। ये देखिए इस तरह से ये पिन निकल गया है। अभी थोड़ा इसको पहले से हम साफ़ कर लेंगे थोड़ा, क्योंकि यहाँ पे मिट्टी रहता ही है। साफ़ करने के बाद ये देखिए ये एलंकी बोल्ट सब इसके खोल लेंगे हम। इसको तीन सोलह की एलंकी बैठती है। तीन सोलह की एलंकी से हम ये सभी ऊपर के बोल्ट खोल लेंगे। ये देखिए ये छोटे छोटे तेरह की अपना तीन सोलह की एलंकी बैठती है, एलंकी बोल्ट रहते हैं इसको। ये देखिए इस तरह से इसको खोल लेना है और ये कैप इस तरह से निकल जाएंगी। ये देखिए इसको उठा के फिर निकाल लेना है। ये देखिए इस तरह से ये कैप निकल जाएंगी इस तरह से। ये देखिए ये ऐसी कैप आती है, ये रबर आता है ऊपर का, ये पूरा रबर तो अच्छा है लेकिन गंदा हो चुका है। ये देखिए इस तरह से ये ये लास्ट का भी अभी खोल लेंगे हम। ये देखिए ये बोल्ट निकाल लेना है दोनों भी साइड के, उसके दो दो बोल्ट लगे हुए रहते हैं एक कैप में। उसके बाद ये बोल्ट निकाल के ये देखिए इस तरह से हम ये कैप को खोल के निकाल सकते हैं। ये देखिए ये पूरा निकल चुका है। अभी इसको हम ऊपर से थोड़ा साफ कर लेंगे। उसके बाद नीचे से खोल के इसको स्पोल को नीचे से निकल, इसके स्पोल नीचे से निकलते हैं। ये देखिए अभी इसको नीचे से खोल लेंगे, ऊपर से हमने खोल लिया है उसको। अभी ये देखिए इस तरह से तीन सोलह की एलंकी बैठती है। यहाँ पे भी दो दो बोल्ट रहते हैं उसको एलंकी बोल्ट। ऐसे छोटा पाइप की मदद से हम इसको लूज कर सकते हैं। इस तरह से ये सभी बोल्ट खोल के हम ये नीचे के जो कैप लगे हुए हैं ये कैप को निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से हम ये कैप निकाल सकते हैं। ये देखिए इस तरह से थोड़ा हमने यहाँ पे स्पीड थोड़ा बढ़ाया है वीडियो का ताकि ज़्यादा टाइम पास ना हो देखने में आपको। देखिए इस तरह से ये सभी बोल्ट निकाल के ये कैप निकाल लेना है। ये देखिए इस तरह से। और उसके बाद में ये स्पोल को ऐसा खींच लेना है। इसमें पहले स्पोल में थोड़ा ऑयल आता है तो नीचे बाल्टी रखना है और उसके बाद ये सभी स्पोल ऐसे पकड़ के खींच लेना है। ये देखिए ऐसे खींचने से निकल जाता है। ये देखिए इसको ये बोल्ट यहाँ पे टच हो गया है बोल्ट में, तो हमको ये बोल्ट थोड़ा खोल के आगे लेना पड़ेगा। तो अभी पहले हम ये दूसरे स्पोल निकाल लेंगे, उसके बाद वो बोल्ट को खोल के उसको निकालेंगे। ये देखिए अभी तब तक हम ये दूसरे स्पोल निकाल लेते हैं। ये देखिए इस तरह से बाकी के स्पोल हम निकाल लेंगे सभी। ये देखिए इस तरह से इसको ये सभी स्पोल हमारे ये निकाल लेना है। ये देखिए इस तरह से पकड़ के नीचे खींचना है। अभी देखिए ये एक स्पोल हमारा निकल नहीं रहा था, तो इसके लिए अभी हमें करना क्या है, तो ये जो सोलह का यहाँ पे बोल्ट दिया हुआ रहता है फाउंडेशन का, ये देखिए उसको लूज करके खाली थोड़ा इधर दबाना है तो ये स्पोल निकल आता है। इस तरह से हम ये स्पोल को निकाल सकते हैं और इसको इस तरह से लाइन से रख लेना है ताकि स्पोल बदली नहीं हो, होना नहीं चाहिए। और ये सत्रह मॉडल है तो इसको जो पीछे की सील आती है इसको डस्ट सील आती नहीं है, तो हम इसको ऐसे ही खींच के निकाल सकते हैं क्योंकि डस्ट सील आती नहीं है तो पीछे का खोलने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हम ये डीजल निकाल के डीजल से अच्छे से इसको कैप को धो लेंगे। ये देखिए हमने डीजल निकाल के पूरा ऊपर के भी जो कैप थे रबर थे इनको अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। अभी ये देखिए ये ऊपर के जो सील है हमारे, ये सील निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से आसानी से निकल जाते हैं ये सील। ये देखिए ऊपर से इसको डस्ट सील दी हुई है लेकिन नीचे से डस्ट सील नहीं है। सत्रह का मॉडल अपना सत्रह अठारह उन्नीस के मॉडल में ये नहीं आता है। नीचे जो ये देखिए सील बिठाते वक्त ये याद रखना है कि जो प्लेन वाला भाग है ये ऊपर की साइड रहेगा और ये जो अंदर कट है ये नीचे की तरफ जाएगा, ये याद रखना है। और उसके बाद फिर इस सील को हमें सभी सील बिठा लेना है। ये देखिए इस तरह से सील को प्रॉपर अच्छे से बिठा देना है अंदर। ये सभी सील इस तरह से पहले अंदर बिठा देना है, दबा के ऐसे हाथों से बैठ जाते हैं। इसको दबा के अच्छे से अंदर बिठा लेना है। ये देखिए ये सभी सील हमें बराबर बिठाना है। ये देखिए ये सील हमारे ये सभी सील बैठ चुके हैं। अभी हम ऊपर की जो इसकी डस्ट सील आती है उसको बिठा लेंगे। ये देखिए डस्ट सील में जो प्लेन वाला भाग है वो नीचे की तरफ जाएगा। ये देखिए ये याद रखना है। ये देखिए इधर से प्लेन वाला भाग है तो ये नीचे बैठेगा और जो कॉलर है छोटी वो ऊपर की साइड रहेगी। इस तरह से इसको बिठाना है। ये देखिए इस तरह से इसको अभी रख देना है। अभी ये सभी हम इस पर रख देंगे ऊपर, सील के ऊपर ये डस्ट सील रख देंगे और उसके बाद ऊपर से कैप लगाएंगे। ये देखिए ये डस्ट सील सब उसमें बैठ जाते हैं बराबर, वहाँ पे जगह ही उसका फिक्स है, ऐसा ऊपर से रख देना है। रखने के बाद अभी हम इसके ऊपर से कैप, ये देखिए ये कैप आती है, ये कैप बिठा लेंगे। ये देखिए ये कैप है, इस तरह से ये कैप बिठा लेंगे हम। ये देखिए इस तरह से सभी कैप बिठा के ये देखिए ये सभी कैप हम बिठा लेंगे पहले, उसको अच्छे से डस्ट सील में मैच करके बिठा लेना है। उसके बाद अभी इसका एलन की बोल्ट लगा के सभी को टाइट कर लेंगे। ये देखिए ये बैठ चुके हैं। अभी हम इसके सभी के एलन की बोल्ट लगा के टाइट कर देना है। ऊपर के सील डाल के एलन की बोल्ट लगा के कैप लगा के इसको अच्छे से प्रॉपर टाइट कर लेना है पहले। उसके बाद नीचे का लगा के सील लगा के इस बोल्ट डालना है। ऊपर का पहले पैक कर लेना है। इस तरह से ही कंट्रोल वाल का सील डाला जाता है कि पहले ऊपर का पैक कर लेना है, क्योंकि स्पोल हमारा नीचे से बैठेगा। अगर स्पोल पहले डाल दिया तो ऊपर का सील नहीं बैठता है, इसीलिए पहले ऊपर का प्रॉपर पूरा सील, डस्ट सील, कैप अच्छे से लगा के टाइट कर लेना है। उसके बाद ही नीचे से सील बिठा के बाद में स्पोल डालना है। ये देखिए इस तरह से इसको सभी सब सभी बोल्ट टाइट कर लेना है पहले। ये देखिए इस तरह से सब बोल्ट टाइट हो गए। अभी देखिए हम नीचे का सील लगा रहे हैं, ये तो नीचे का सील ही इस तरह से बैठेगा। ये देखिए जिस पोजीशन में है इस पोजीशन में ही ऐसा बैठेगा, क्योंकि इसका प्लेन वाला भाग है वो बाहर की साइड रहेगा। इस तरह से इसको बिठाना है। ये देखिए हमने सभी बिठा लिए हैं। अभी ये ये देखिए ये सभी सील पहले अंदर बिठा लेना है, सील अंदर अच्छे से बिठा लेना है। और ये देखिए यहाँ पे इसको डस्ट सील आता ही नहीं है। ये जो कैप दी हुई है, ये कैप के अंदर ही इधर उन्होंने ब्रैकेट बना हुआ है उसका कि वो सील को दबा के रखता है, पकड़ के रखता है, नीचे से डस्ट सील रहता ही नहीं है। इसीलिए पुराने मशीन जो भी है उनमें डस्ट सील आता है नीचे यहाँ पे, तो उसको पीछे से स्प्रिंग से खोल के डालना पड़ता है। तो अभी आगे मैं उस के ऊपर वीडियो बनाऊंगा ही, लेकिन इसमें नीचे से डस्ट सील नहीं आता है, तो सील ऊपर लगा के स्पोल को डायरेक्ट हम बिठा सकते हैं। ये, ये देखिए इस तरह से स्पोल को डालते वक्त थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है और ऑयल लगा के फिर इसको ऐसा प्रेस कर देना है, ये चला जाएगा। ये देखिए इस तरह से नीचे से प्रेस करते जाना है, सीधा सीधा ऊपर धक्का दिया तो वो चला जाता है। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से सभी स्पोल बिठा लेना है। ये देखिए इस तरह से हम बिठा सकते हैं। जो बोल्ट के होल है उसको मैच कर लेना है। अभी ये देखिए ये डालने के टाइम पे भी हमको तकलीफ देगा थोड़ा, तो इसको स्क्रू ड्राइवर की मदद से हमने बोल्ट लूज ही रखा हुआ था, तो स्क्रू ड्राइवर से थोड़ा सा इसको उठा के अंदर दबा लेंगे। ये देखिए स्क्रू ड्राइवर से ऐसे इसको उठा के दबा सकते हैं हम। ये देखिए ये स्पोल भी हमारा बैठ गया है। ये देखिए इस तरह से सभी स्पोल बैठ जाएंगे, ऐसे दबाते जाना है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक भी कर दिया करो, और आपको और आगे कौन सा वीडियो देखना है उसके लिए कमेंट कर सकते हो।
ये देखिए इस तरह से फिर अभी ये सब कैप लगा लेना है। ये देखिए कैप लगा के बोल्ट लगा के इसको टाइट कर लेना है नीचे का। ये देखिए इस तरह से ये सभी कैप लगा के फिर बोल्ट लगा के हम टाइट कर सकते हैं इसको। ये देखिए इस तरह से सभी लगा लेंगे। ये देखिए पूरा लगा के ये कैप को भी अच्छे से टाइट करना पड़ता है। ये देखिए इसको ये तीन सोलह की ही एलंकी बैठती है, तीन सोलह की एलंकी से इसको अच्छे से टाइट कर लेना है। ये देखिए अभी ऊपर से ये जो रबर निकाले थे हमने, ये रबर सभी में लगा लेना है, क्योंकि ये रबर अंदर डस्ट नहीं जाने देते हैं स्पोल में, इसीलिए ये रबर लगा लेना है। उसके बाद में जो ये यहाँ पे ये रॉड की पिन है, ये पिन लगा के इस तरह से दबा देना है, ये लॉक हो जाती है। इस तरह से सभी ये देखिए इस तरह से लगाते जाना है। ये देखिए हमारे अभी ये सभी रॉड बैठ चुके हैं, ये हमारा सभी पिन लग चुके हैं। ये देखिए लग चुका है। अभी हम कवर लगा लेंगे। ये देखिए ये ऊपर का कवर निकाला था हमने, ये जो यहाँ से एलन की बोल्ट खोले थे, चारों एलन की बोल्ट लगा के ये एलन की बोल्ट टाइट कर देंगे। और ये लगाने के बाद लीवर को भी ऑपरेट करके चेक कर लेना है। इस तरह से आप सील डाल सकते हैं इस पोल का। ये देखिए दोस्तों इस तरह से ऑपरेट करके देख सकते हैं। तो चलो मिलते हैं मिलते हैं वीडियो में। जय हिंद।